हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आप सभी का Tech Karezy YouTube channel में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं Play Store का रिडीम कोड कैसे बना सकते हैं अमेजन ऐप से। दोस्तों अगर आपको भी अमेजन ऐप से Play Store का recharge करना है और दोस्तों उससे रिडीम कोड बनाना है तो आप कैसे बना सकते हैं recharge करके, आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं। अगर आपको भी सीखना है तो इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है SANU. वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में एक घंटा देखने को मिलेगा, उसको भी दबा दीजिएगा। Play Store का रिडीम कोड बनाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अमेजन एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अगर आपके पास नहीं है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। देख सकते हैं यहाँ पर थ्री लाइन का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है, देख सकते हैं amazon pay का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन है एक्सप्लोर ऑल का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं एक ऑप्शन मिल गया है गूगल प्ले recharge का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऑफर शो करेगा ऊपर में भी। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, जितना का भी आपको recharge करना है उतना अमाउंट डाल देना है। मैं दोस्तों यहाँ पर जो सौ रुपया का recharge करने वाला हूँ तो हम यहाँ पर सौ रुपया डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है कंटिन्यू का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है, देख सकते हैं amazon pay यूपीआई का, और नीचे लिखा हुआ है चेंज पेमेंट मेथड, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं आपका amazon pay में अगर बैलेंस है तो यहाँ पर शो करेगा। अगर आपने amazon pay में डेबिट कार्ड ऐड करके रखा होगा तो यहाँ पर शो करेगा। नीचे दोस्तों देख सकते हैं अगर आप amazon pay में अपना बैंक अकाउंट को लिंक करके रखा होगा तो amazon pay यूपीआई शो करेगा। आप चाहे तो दोस्तों यहाँ पर जो अपना debit card, credit card, ATM card का यूज करके पेमेंट कर सकते हैं। मैं दोस्तों यहाँ पर amazon pay यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर देता हूँ। तो हम क्या करेंगे, amazon pay यूपीआई के ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है प्लेस ऑर्डर एंड पे का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन डाल देना है। चलिए यहाँ पर हम डाल देते हैं। डालने के बाद देख सकते हैं एक ऑप्शन है सही मार्क का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपका गूगल प्ले का recharge हो जाएगा।
और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मुझे जो है पचास रुपया का कैशबैक भी मिल गया है। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक recharge कोड शो कर रहा है। आपको क्या करना है, इस recharge कोड को कॉपी कर लेना है या फिर दोस्तों आप जो है इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए दोस्तों इसे जो हम स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, play store में जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको जो है उस ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर लेना है जिस ईमेल आईडी का play store में आप रिडीम कोड बनाना चाहते हैं। जैसे मुझे इस ईमेल आईडी का play store में रिडीम कोड बनाना है तो हम क्या करेंगे, इसी के ऊपर रखेंगे। उसके बाद देख सकते हैं आपको थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है, देख सकते हैं पेमेंट मेथड का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपका गूगल प्ले में पहले से बैलेंस होगा तो यहाँ पर शो करेगा, देख सकते हैं। जो आपको रिडीम कोड मिला है recharge करने के बाद आपको क्या करना है, देख सकते हैं एक ऑप्शन है रिडीम कोड का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको उस रिडीम कोड को डाल देना है। चलिए यहाँ पर हम अपना रिडीम कोड डाल देते हैं। रिडीम कोड डालने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिडीम का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका ईमेल आईडी शो करेगा, आपका इसी ईमेल आईडी का play store में recharge हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, देख सकते हैं एक ऑप्शन है कंफर्म का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस तरह से करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं आपका play store में recharge हो गया है, सौ रुपया ऐड हो गया है। अब आपको क्या करना है, बैक के ऊपर क्लिक करना है और फिर से अगर आप थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करते हैं और पेमेंट मेथड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपका गूगल प्ले में एक सौ रुपया और ऐड हो गया है। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है google play store का रिडीम कोड बना सकते हैं Amazon ऐप से recharge करके। वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटा देखने को मिलेगा उसको भी दबा दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।